वास्सब गाइस इस अजे और आज हम कंपेर कर लेते हैं सोनी एकस्पीर एकसे बन प्लस को जो की नुनी लाउंच रवाइस है इसका प्राइस रूपीस 25,000 और समसंग गालक्सी जैसेवन प्रो को जिसका प्राइस है 21,000 रूपीस वैसलबलेगाउ प्राइस इस अजैसेवन मैest ग motion नाई उट क्रा और सूनी ख़्yrक्स आने मैं मैंनरत खेश्टेदर समसंग चैसेवन परलएड यहाँ बाट लिह नेकिन यहांपे सवारगे मुलेंने सुपर ओनों बीमलती है ग कोटेदेंगे काफी अच्छी वी नाइस चिक बड़ेस दोनों ऑफोंस में प्रोंस पॉल्मोंस में फोड़े हविए साइट में दोनों डॉइस और वह अगर हम देखें सेप्स और असके फाक्तर की तो Sony Xperia XA1 Plus का guys form factor थोड़ा longer side पे है आप इतना easily इस phone को use नहीं कर पाएंगे phone थोड़े दोनों ही बड़े हैं लेकिन Samsung Galaxy Jason Pro is still usable with single hand यहाँ पे यह थोड़ा length में ज्यादा है उसके बाद guys आज आते हैं सीधा camera पे तो Sony में मिलता है 23MP का rear camera वहीं Samsung में 13MP का rear camera है यहाँ पे अपर्चर साइस बड़ा है F1.7 यहाँ पे अपर्चर साइस F2.0 है लेकिन guys यहाँ पे Sony का Xbox sensor यूज हुआ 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 है megapixel में काफी difference है तो यहाँ पे Sony आपको अच्छी images प्रोवाइड करता है और साथ ही साथ जब आप वीडियो शूट के ले जाते है तो इसमें Sony SteadyShot technology जो की एक kind of image stabilization technology है आपके हाथ बेल रहे हो वीडियो या फोटो की इससे होए तो वो थोड़ा steady इसको कर देता है वहीं ऐसी कोई technology Samsung J7 Pro में नहीं मिलती saying that guys camera on J7 Pro is good it's a good camera low light में भी अच्छा परफॉर्म बेदा है daylight में परफॉर्म ब्रिलियंटली बट यहां पे जब हम दोनों फोन को compare कर रहे हैं तो 23MP Sony camera is what I'll go after वहीं front facing camera की बात करता है Sony में 8MP का front facing camera है वहीं Samsung में again 13MP का front facing camera है but aperture size बड़ा है f1.9 and guys selfies और वीडियो इंप्रेसिव आते हैं दोनों फोन से बट अगें J7 Pro यहां पे front facing camera में बीट करता है Sony को so guys आप रसाइड कीज़े आपी preference rare camera है या फिर front facing camera so guys यहां पे इन दोनों फोन के performance की बात कर रहे हैं Sony Xperia XA1 में मिलता है MediaTek Helio P20 38 core processor साथी साथ 4GB RAM Samsung J7 Pro में हमारे पास है Samsung का अपना Exynos processor वो भी 8 core processor है साथी साथ 3GB RAM मलती है guys routine task की बात करें WhatsApp, Facebook, Gmail, YouTube multiple tabs खोलना browser में सारे apps असानी से सारे tasks असानी से हो जाएंगे दोनों devices पे दोनों devices इन issues में heat नहीं करेंगे कोई issue नहीं आएगा लेकिन अगर आप जब gaming की बात करते है normal gaming again zone of phones में हो जाती है heavy gaming पे आ जाते है guys again these phones perform best during heavy gaming अगर आप games medium graphic setting पे चला रहे हैं तो screen पे काफी सारे pixels है and guys यहाँ पे थोड़े बहुत हमें lags minute lags अगर कोई आप बिलकुल hardcore gamer नहीं है तो हो सकते है आपको lags नजर भी नाए लेकिन अगर एक hardcore gamer के नजर से देखा जाए तो बिलकुल smooth gaming performance without any lags without any delays without any stutters वह performance आप medium graphic settings में मिलेगी otherwise heavy gaming भी influence पे हो सकती है now moving towards the battery life तो इस Sony में हमें मिलती है around 3-4-3-0 mAh की battery Samsung में हमें 3600 mAh की battery मिलती है दोनों की battery performance अच्छी है और अगर आप देखें आप बहुत heavy usage नहीं करते है आपको बिलकुल normal usage है तो एक दिन से जादे last करेंगे दोने device लेकिन अगर आपका heavy usage है तो भी दोनों devices एक दिन तो at least last करते ही है Sony में आपको better यह option है कि आपके पास यहां पर कुछ charge feature है battery compatibility जल्दी charge हो जाएगी Samsung की battery 2 गंडे उसे जादा लेती है 3600 mAh battery charge होने में लेकिन इसका battery backup is solid, it's a robust battery backup one day अराम से last होता है जाएगा जाएगा पर्फॉर्मिंस की बात करें display की बात करें camera की बात करें और battery life की बात करें overall यहां पर Samsung Galaxy Json Pro is a better value for money device इसका front facing camera is slightly better than Sony rear camera, Sony को obviously beat नहीं कर सकता but it's a good rear camera build quality दोनों phones की अची है Samsung एक काफी robust build quality हमें देता है और वहीं display इसका Super Amoled यहां पर display provided कर रहा है Sony में आपको जो better option मिलता है वो है इसमें camera mirror camera में आपको steady shot दिया है यानि image आपका hand slightly हेल भी रहा हो image कीशते आप video लेते है वो image stable आईगी as compared to Samsung, Samsung में धियान दखना पड़ेगा जब भी आप email ले रहे हैं especially night time में काफी steady होने चाहिए वही साथी चाहिए Sony में guys एक और better thing है कि यहां पर हमें fast charge feature मिल रहा है जो कि Samsung में missing है So guys overall आप अगर बहुत बड़े Sony fan है and you want to have that pocket to spend 25,000 rupees then go for Sony otherwise J7 Pro आपके most of the tasks whether it be camera, whether it be battery whether it be build quality or display सारे tasks आपके पूरे करेगा आपके सारे smartphone से expectation पूरे करेगा So guys hopefully आपके doubts clear होए होंगे, please मुझसे जूर जाहिए and hit subscribe button hit कर दीजे and guys कोई भी query है तो comment section use कीजे, अपनी comment section में छोड़ दीजे, मैं बस नहीं से करूँ and don't forget to hit the subscribe button and over here this is Ajay signing off take care guys